गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आज का हमारा टॉपिक है indirect taxes. तो indirect taxes को जानने के लिए हमें सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि टैक्सेस किसे कहेंगे। ओके, टैक्स क्या है? टैक्स अपने आप में एक बर्डन है। It's a charge on various persons to support the government financially, right? Government को पब्लिक फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करने के लिए या वेलफेयर एक्टिविटीज़ के लिए या इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए पैसों की ज़रूरत होती है, फाइनेंस की ज़रूरत होती है, राइट? तो ये पैसा कहाँ से आएगा? ये पब्लिक से आएगा, ये डिफरेंट पर्सन से आएगा, और किस तरीके से आएगा, किस फॉर्म में आएगा? टैक्सेस की फॉर्म में आएगा, राइट? तो टैक्स जो है वो एक तरीके से एक चार्ज है, एक, एक, एक अमाउंट देने का एक लाइबिलिटी है पर्टिकुलर पर्सन पर, और वो लाइबिलिटी कैसे क्रिएट की जाएगी उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। तो it's nothing but a burden, it's a financial burden on each and every person who is liable to pay tax, right? हर वो पर्सन जो टैक्स देने के लिए लायबल है उसे इस चार्ज को गवर्नमेंट को देना ही होगा। It's not voluntarily, ये, ये वॉलंटरी नहीं है कि अपनी इच्छा होगी तो देंगे और नहीं होगी तो नहीं देंगे। ना ही ये कोई चैरिटी है, ना ही ये कोई डोनेशन है। ये एक, इसलिए तो इसको हम बर्डन बोल रहे हैं। बर्डन बोल इसलिए रहे हैं क्योंकि ये इम्पोज किया जाता है, ये लागू किया जाता है, ये एक तरीके से सरकार द्वारा कंपल्शन है हम लोगों पर कि हमें पर्टिकुलर परिस्थितियों में पर्टिकुलर पर्सन के द्वारा जो भी हमारी इनकम होगी या हमारी प्रॉपर्टी होगी, हम उसके ऊपर सरकार को एक पर्टिकुलर रेट से टैक्स देंगे, राइट? तो अब ये टैक्स का मतलब आपको क्लियर हो गया होगा। छोटी सी डेफिनेशन भी देख सकते हैं। Tax is nothing but money that people have to pay to the government, right, which is used to provide public services. तो गवर्नमेंट उस पैसे का क्या करती है? पब्लिक सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए यूज़ करेगी। अभी देखो सरकार की आय का क्या साधन है, कोई भी नहीं देखा जाए तो सरकार पैसा कहाँ से लाती है? अब सरकार ने रोड्स बनानी हैं, डैम्स हैं, फ्लाईओवर्स हैं, ब्रिजेस हैं, इलेक्ट्रिसिटी की फैसिलिटी है, वाटर फैसिलिटी है, और दुनिया भर की चीज़ें हैं जो सरकार जो है आम जनता के लिए करती है। तो उसके लिए ऑब्वियसली पैसों की ज़रूरत होगी। तो ये पैसा कहाँ से आएगा? ये सरकार को इनकम कहाँ से होगी? तो ऑब्वियसली कहीं ना कहीं कोई ना कोई तो सोर्स होना चाहिए ना इनकम का। तो जो टैक्सेस होते हैं वो सरकार की आय का साधन होते हैं, और ये आय जो है एक तरीके से कहाँ पे व्यय की जाती है, कहाँ खर्च की जाती है, पब्लिक पर ही खर्च की जाती है, ठीक है।
अब जो टैक्सेस होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है डायरेक्ट टैक्स और एक होता है indirect टैक्स, यानी कि प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर। जैसे कि नाम से आपको लग रहा होगा डायरेक्ट टैक्स मतलब जो डायरेक्टली दिया जाता है और indirect टैक्स मतलब जो इनडायरेक्टली पे करेंगे। अब इसमें बिल्कुल सिंपल सा फंडा है डायरेक्ट और indirect का। डायरेक्ट टैक्स का मतलब होता है, देखो क्या होता है कि जब भी टैक्स चार्ज किया जाता है, लगाया जाता है, तो दो तरह के बर्डन है। एक होता है इनिशियल बर्डन और एक होता है अल्टीमेट बर्डन, यानी कि लगाया किस पर जाएगा और पे कौन करेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि ये क्या बात हुई, जिस पर लगाया जाएगा डेफिनेटली पे भी वही करेगा, बट ऐसा नहीं होता हर बार, ठीक है। छोटे से एग्जाम्पल से मैं आपको बताती हूँ। आप एक जगह जॉब कर रहे हो, राइट, तो जो भी आपकी सैलरी आएगी, जो आपका वेतन आएगा, तो वो आपकी इनकम होगी ना, आपकी पर्सनल इनकम है। अब उस इनकम पर जो सरकार टैक्स लगाएगी वो आपके लिए डायरेक्ट टैक्स होगा, क्योंकि इनकम आप अर्न कर रहे हो, right, then you will have to pay the tax to government at the prescribed rates, okay. ये हो गया डायरेक्ट टैक्स का एग्जाम्पल कि इनिशियल बर्डन मतलब टैक्स लगाया भी आप पर गया और पे भी आपने करना है, अल्टीमेट बर्डन भी आपका है। अब हम दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं, that is indirect tax. तो indirect टैक्स का मतलब क्या है? Indirect टैक्स मीन्स कि इनिशियल बर्डन किसी और पे डाला जाएगा और अल्टीमेट बर्डन किसी और का होगा। ये छोटा सा एक आपको डायग्राम दिखाती हूँ मैं। इस डायग्राम में आपको दिख रहा है कि ये जो पर्सन है ये टैक्स का भार अपने ऊपर ले रहा है फाइनली, और इसको ही पे करना है। दोनों भार एक तरीके से इनिशियल और फाइनल बर्डन इसी का है। यहाँ आप देखोगे ये एक पर्सन जो है भार ले रहा है और एक पर्सन उसको ट्रांसफ़र कर रहा है दूसरे पे, यानी कि इनिशियल बर्डन किसी और पर है। इनिशियल बर्डन तो ये एक पर्सन पर था ना, और धीरे धीरे करके दूसरा जो है उसको ले रहा है, यानी कि फाइनल बर्डन दूसरे व्यक्ति पे जा रहा है। तो यही मेजर डिफरेंस है हमारा indirect और डायरेक्ट टैक्स का। हालाँकि और भी बहुत सारे डिफरेंसेस आएँगे। तो indirect टैक्स का एक एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे आप कोई शैम्पू खरीदने जाते हैं, आप कोई घर का सामान खरीदने जाते हैं, आप एक फ्रिज खरीदने जाते हैं, और आप बाज़ार में जाएँगे, आप शोरूम पे जाएँगे और आप देखेंगे फ्रिज की वैल्यू बीस हज़ार है, ठीक है। अब उस बीस हज़ार के अंदर एक टैक्स छुपा होगा, ठीक है। वो टैक्स आपसे ले कौन रहा है? दुकानदार ले रहा है, बट देना किसको है? सरकार को देना है। सरकार आपसे डायरेक्ट नहीं ले रही है, सरकार आपसे इनडायरेक्टली वो टैक्स चार्ज कर रही है। तो इनिशियल बर्डन किस पर था? शॉपकीपर पर था, बट फाइनल बर्डन किसका है? आपका है। आप कौन है? फाइनल कंज्यूमर है, राइट। आप समझ में आ गया कि इनिशियल बर्डन तो एक पर्सन अलग पे डाला गया जो कि शॉपकीपर था, फाइनल बर्डन जो है वो कंज्यूमर पर डाला गया। Now it is known as a an indirect tax. और ऐसे काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स हम आपको बाद में देंगे।
अब हम थोड़ा सा डायरेक्ट टैक्स के बारे में फिर डिटेल पे जाते हैं। तो पहले तो डायरेक्ट टैक्स का मतलब समझ में आया कि direct tax is really a tax which is paid by a person on whom it is legally imposed, जिसके ऊपर लीगली ये चार्ज किया गया है, and the burden of which can not be shifted, right. ये बात तो हमने देख ली ना कि जिसने कमाया है पैसा उसी को देना है, यानी जो टैक्स है वो उसी को पे करना है। So which can not be shifted to any other person. तो direct tax is that kind of tax which is paid by the person and which can not be shifted from one person to another person, right. तो ये हो गया डायरेक्ट टैक्स का सीन। अब हम चलते हैं इसके एडवांटेजेस पर। देखिए डायरेक्ट टैक्स डेफिनेटली दूसरे टैक्सेस की तरह सरकार की आय का साधन है, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन इसके अपने कुछ फ़ायदे हैं या कुछ एडवांटेजेस हैं, उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। एक तो जस्टिफिएबल, अब जस्टिफिएबल कैसे हैं? जैसे मान लीजिए एक इनकम टैक्स है, इसके एग्जांपल आप देख लीजिए, मैंने हाईलाइट किया है income tax, corporate tax. Corporate tax का मतलब कंपनीज जो पैसा अर्न करती हैं, प्रॉफिट कमाती हैं, उसके ऊपर जो टैक्स दिया जाता है। Capital gain tax, capital gains का मतलब होता है मान लीजिए आप कोई प्रॉपर्टी बेचते हैं और उससे आपको कोई प्रॉफिट होता है तो उसके ऊपर जो टैक्स लगता है that is capital gain tax. तो बहुत तरीके के जो टैक्स हैं वो हम डायरेक्ट टैक्सेस में इंक्लूड करते हैं। अब हम बात करेंगे इसके एडवांटेजेस की। जो एडवांटेज में सबसे पहला पॉइंट आ रहा है that is justifiable, यानी कि ये जस्टिफाई करता है, ये एक तरीके से न्याय, न्यायिक है, मतलब ये किसी के साथ अन्याय नहीं होने देता। अब वो कैसे? आपने देखा होगा कि एक व्यक्ति अगर दस हज़ार कमा रहा है और एक व्यक्ति पंद्रह हज़ार कमा रहा है तो सरकार जो है पंद्रह हज़ार वाले से ज़्यादा टैक्स लेगी और दस हज़ार वाले से कम लेगी, ठीक है, क्योंकि कमाई के आधार पर होगा, अर्निंग के आधार पर होगा, प्रॉफिट्स के आधार पर होगा। तो ठीक है ना भाई, जो बंदा ज़्यादा कमा रहा है तो वो टैक्स भी ज़्यादा पे कर सकता है और जो नहीं कमा रहा है उसे टैक्स कम लो या उसको छूट दे दो, राइट। तो इस सेंस में हम कह रहे हैं कि ये जस्टिफिएबल है। दूसरा पॉइंट कह रहा है प्रोग्रेसिव है। प्रोग्रेसिव में ये होता है कि जैसे जैसे इनकम आपकी बढ़ती है या जैसे जैसे प्रॉपर्टी आपकी बढ़ती है वैसे वैसे टैक्स के रेट्स भी चेंज होते चले जाते हैं। अगर आप इनकम टैक्स में जाएँगे, क्योंकि डायरेक्ट टैक्स में एक आता है इनकम टैक्स, उस इनकम टैक्स में आप देखोगे कि जैसे जैसे आपकी सैलरी, जैसे जैसे आपकी प्रॉफिट्स, जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ती है वैसे वैसे रेट्स जो हैं वो बढ़ते चले जाते हैं। तो इस प्रोसीजर को प्रोग्रेसिवनेस कहते हैं, यानी कि जो डायरेक्ट टैक्सेस होते हैं वो प्रोग्रेसिव नेचर के होते हैं, इनकम और वेल्थ के साथ साथ ये बढ़ते हैं और उसी के साथ ये कम भी हो जाते हैं, ठीक है। सर्टेन, सर्टेन मीन्स कि सरकार को एक सर्टेनिटी होती है, एक, एक माइंड क्लियर होता है कि भाई इतना इनकम टैक्स या इतना वेल्थ टैक्स तो इस साल हमें मिलना ही मिलना है। ठीक है, अब आप मान लीजिए जॉब करते हैं और आप हर महीने दस हज़ार रुपये कमाते हैं तो साल के आप एक लाख बीस हज़ार कमाएँगे, राइट। तो ये चीज़ तो पहले से ही पता है ना कि मैं एक लाख बीस हज़ार कमाऊँगी। हाँ, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। एक सर्टेनिटी का मतलब ये नहीं है कि आप एक एक रुपये का हिसाब रखेंगे कि भाई इतना टैक्स हमने कैलकुलेट किया तो इतना ही आएगा, नहीं, ऊपर थोड़ा बहुत डिफरेंसेस तो हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैक्सिमम जो हम मतलब जो सर्टेनिटी है वो डायरेक्ट टैक्सेस में रहेगी, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हमें पहले से ही क्लियर होती हैं। इलास्टिसिटी की बात करते हैं। इलास्टिसिटी का मतलब था फ्लेक्सिबिलिटी। डायरेक्ट टैक्सेस इलास्टिसिटी है किस सेंस में कि हाई प्रोसीड्स जो है, जो हाई इनकम है, उससे क्या होता है कि आ, आ, मतलब आपने देखा हो ना फ्लेक्सिबिलिटी के जैसे रेट्स जो हैं वो इनकम के साथ या वेल्थ के साथ, प्रॉपर्टी के साथ बढ़ते हैं और उसी के साथ कम हो जाते हैं, तो इसी को ही हम इलास्टिसिटी भी बोल सकते हैं या फ्लेक्सिबिलिटी कह सकते हैं। प्रोडक्टिव की बात करेंगे। अब प्रोडक्टिव का मतलब क्या है कि डेफिनेटली हम सरकार को टैक्स देते हैं तो डेफिनेटली हम देश के डेवलपमेंट में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, तो एक तरीके से ये टैक्स हमारी तरफ से एक सरकार को एक हेल्प है, फाइनेंशियल सपोर्ट है, और जो है इसलिए इनको प्रोडक्टिव टैक्स भी कहा जा सकता है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट is, एक सेकेंड देख लेते हैं कुछ और तो नहीं रह गया। हालाँकि ये मैंने जो बात बताई है ना प्रोडक्टिविटी की, वो थोड़ा सा सेंस दूसरी मैंने ली है, ये थोड़ा सा डिफरेंट सेंस में बात कर रहा है। जैसे वो कह रहा है कि इनडायरेक्ट जो डायरेक्ट टैक्सेस हैं वो शॉर्ट रन में तो प्रोडक्टिव होते हैं पर लॉन्ग रन में नहीं होते। उसका भी रीज़न बता देती हूँ ये ऐसा क्यों बोल रहा है। ऐसा इसलिए बोल रहा है कि डायरेक्ट टैक्स से क्या होता है, जैसे मान लीजिए आप जो भी सैलरी अर्न करते हो तो आप आ, उसका एक पर्टिकुलर रेट से टैक्स सरकार को देते हो, ठीक है। और धीरे धीरे क्या होता है कि जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ती है वैसे वैसे टैक्स भी बढ़ता चला जाता है। तो इसका असर शॉर्ट रन में तो हमको लगता है कि हाँ भाई पैसा ज़्यादा कमा रहे हैं, ज़्यादा टैक्स आ रहा है, सरकार को ज़्यादा इनकम हो रही है, लेकिन अल्टीमेटली जो पब्लिक के ऊपर एक इमेज जाती है वो थोड़ा सा इस तरीके से चली जाती है कि जो लोगों का माइंडसेट होता है वो ये कहता है कि आ, सरकार हमारी आय का एक बड़ा पोर्शन जो है वो टैक्स के फॉर्म में ले रही है, और उन्हें कहीं कहीं इस तरीके का भी एहसास होता है कि नहीं हमें ये टैक्स जो है हम क्यों दें, या कई तरह के लोगों की सोच रहती है। तो उस सेंस में हम कह सकते हैं कि भाई ये एक तरह से बर्डन की फीलिंग आती है सर लोगों को। ओके फिर उसके बाद बात करते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस। डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस का मतलब यहाँ पे वही बात आ गई कि ज़्यादा पैसा अर्न करोगे, जैसे रिच पर्सन है तो ज़्यादा टैक्स दे रहा है और जो पुअर है उससे या तो टैक्स लिया ही नहीं जा रहा है या कम रेट पे लिया जा रहा है, तो एक तरीके से जस्टिस वाला फीलिंग है। तो एक तरह से जो गैप है रिच और पुअर के बीच में उसको कम करने का भी एक तरीका है डायरेक्ट टैक्स। डिसएडवांटेजेस की हम बात करते हैं। आर्बिट्रेरी है, आर्बिट्रेरी का मतलब क्या चीज़, आर्बिट्रेरी का मतलब क्या है, जो टैक्स के रेट्स लगाए जाते हैं उसमें पॉलिटिकल एजेंडा ज़्यादा रहता है, जस्टिफिकेशन वाला कम रहता है। हालाँकि यहाँ पे हम कई बात बोल चुके हैं जस्टिफिएबल एंड डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस, पर जो रेट्स मेंशन किए जाते हैं ना, जब सरकार जो रेट्स फाइनल करती है कि हाँ इस रेट पर हमने डायरेक्ट टैक्स लेना है सब लोगों से, तो वहाँ पर वो जो फिक्स की जाती है वो उनकी आर्थिक स्थिति के आधार पर या इकोनॉमिक कंडीशन के आधार पर ज़्यादातर नहीं सोचते, वो पॉलिटिकल बेसिस पर ये रेट्स फिक्स किए जाते हैं। तो ये थोड़ा सा ठीक सा फील नहीं होता है आम आदमी के लिए। Next is that is evasion, tax evasion. Evasion का मतलब होता है चोरी करना। तो जिस हिसाब से अगर मैं इंडियन कंटेक्स्ट की बात करूँ तो इंडिया में डायरेक्ट टैक्सेस के जो रेट्स हैं वो जैसे इनकम टैक्स की हम बात करें तो वो कुछ ज़्यादा ही हैं in comparison of other countries, जिससे क्या होता है कि लोग टैक्स बचाने के लिए गलत तरीक़ों का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए इसे टैक्स इवेजन कहा जाता है। क्योंकि उनका माइंडसेट यही रहता है कि एक तो वो टैक्स पे करना नहीं चाहते, और क्योंकि उनका उनके माइंड में ये रहता है कि हम अपनी इनकम का एक पोर्शन क्यों दें सरकार को, हालाँकि सरकार का अपना एक नज़रिया है, एक सोच है या एक ज़रूरत है, राइट। तो एक तरीके से डायरेक्ट टैक्सेस के बढ़ते हुए रेट्स या प्रोग्रेसिव जो रेट्स हैं वो टैक्स इवेजन के लिए मजबूर करते हैं, यूँ लगा लीजिए। हालाँकि हम ये नहीं कहेंगे कि ये कोई अच्छी बात है, ये बिल्कुल इलीगल है और बाकायदा पनिशेबल भी है। अगर कोई टैक्स इवेजन करता हुआ पाया जाता है तो उसके खिलाफ एक्शन होता है बाकायदा और उसको पनिशमेंट भी मिल सकता है। Next is reduce saving. Saving reduce करता है। डेफिनेटली आपकी इनकम बढ़ रही है पर टैक्स भी तो उस हिसाब से बढ़ रहा है ना। तो हमारा जो सेविंग का फंडा है कि हम इतना पैसा बचा लेंगे, वो कहीं कहीं हमारा जो एक टारगेट होता है वो हम अचीव नहीं कर पाते। तो लोगों को ये लगता है कि हम हमारा जो डायरेक्ट टैक्स जो हम टैक्स पे कर रहे हैं वो हमारी इनकम के साथ साथ उसके रेट्स बढ़ते जा रहे हैं तो हम सेव नहीं कर पा रहे हैं। तो ये भी एक थोड़ा सा सीन रहता है।
Next is limited tax base. Limited tax base का मतलब यहाँ पे ये है कि अगर आप जैसे मान ली मैं इनकम टैक्स का एग्जांपल दे रही थी या इंडियन कंटेक्स्ट की मैं बात करूँ तो बहुत कम परसेंटेज में लोग ऐसे हैं जो टैक्सेस पे करते हैं, specially direct taxes. Indirect taxes तो मैक्सिमम लोग पे करते हैं, लेकिन डायरेक्ट टैक्सेस जो हैं वो बहुत कम लोग पे करते हैं। जैसे अब जितने भी लोग नौकरी करते हैं, राइट, अब सैलराइड पर्सन तो टैक्स देगा क्योंकि वो बच नहीं सकता, उसका सारा रिकॉर्ड है सब उसके एम्प्लॉयर के पास। या अगर आपने कोई प्रॉपर्टी बेची बेची तो वो भी ऐसे आप नहीं बेच सकते, तो बाकायदा उसका रिकॉर्ड होता है, तो इसलिए वहाँ पे भी आपको टैक्स देना होगा। बिजनेस क्लास ज़्यादातर अवॉइड करती है, या ऐसे लोग जो अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में काम करते हैं वो टैक्स बचाने में सफल हो जाते हैं। तो बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो बहुत कम पब्लिक में ऐसे लोग मिलेंगे आपको जो टैक्स पे करते हैं। सो ये इसके डिसएडवांटेज में हम कह सकते हैं। अब हम बात करेंगे indirect टैक्स की। indirect टैक्स का मतलब कि initial burden and final burden जो है किस पर होता है वो पर्सन अलग होता है, यानी कि we can shift the burden of paying the actually pay तो जो कर रहा है लेकिन बर्डन उसका नहीं, वो इनडायरेक्टली किसी और से लेकर पे कर रहा है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया फ्रिज का, तो फ्रिज का रेट जो भी था वो आपने पे किया है, लेकिन टैक्स किसने पे किया? आपके दुकानदार ने पे किया, लेकिन दिया तो आपने है ना। हाँ, आपने सरकार को नहीं दिया, वो एक अलग बात है, बट इन जेब तो आप ही की कटी, आपकी जेब में से ही तो पैसे गए ना। आपने दुकानदार को दिया और दुकानदार ने आगे सरकार को दे दिया, तो है क्या हुआ ये ये indirect टैक्स ही हुआ। तो वो टैक्स जिसमें बर्डन को उसने सरकार ने जो है दुकानदार के थ्रू आप पर शिफ्ट कर दिया, ठीक है। तो indirect taxes वो टैक्सेस हैं, वो those taxes which have their primary burden और impact on the single person, मतलब एक जो प्राइमरी बर्डन एक पर्सन पर होता है, बट that person succeeds, वो सफल हो जाता है in shifting his burden to other person, वो अपना बर्डन दूसरों पर शिफ्ट करने में सक्सेसफुल हो जाता है। और ये कोई इलीगल चीज़ नहीं है कि आप सोचो कि अरे ये तो शिफ्ट कर गया, ये तो गड़बड़ कर गया, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। These are the rules. Indirect tax को indirect टैक्स ही टैक्स बोल ही हम इसलिए रहे हैं क्योंकि ऐसा इसमें पाया जाता है, इसके पीछे लॉजिक है, ठीक है ना। तो ऐसा कुछ इलीगल नहीं है कि आपके ऊपर बर्डन कर दिया या अपने ऊपर बर्डन शिफ्ट कर दिया हो पे तो उसको देना करना था उसको था और मुझे देना पड़ रहा है, ये गलत है। नहीं, गलत नहीं है, ये रूल है, ठीक है। सो indirect taxes में बहुत सारे टैक्सेस आएंगे। अभी मैं आपको एक डायग्राम दिखाऊंगी, उसमें भी आपको एग्जांपल मिल जाएंगे, जैसे कस्टम ड्यूटी है, एक्साइज ड्यूटी है, सीएसटी है, सर्विस टैक्स है, इनके मतलब भी हम आपको बाद में समझाएंगे। ये इसके नाम आप देख सकते हैं।
ये देखो टैक्स टैक्स के दो रेट्स हैं direct tax and indirect tax दो पर्सन जो कि गवर्नमेंट को डायरेक्टली टैक्स पे करता है बियर करता है। बियर करना मतलब बियर करने का मतलब होता है कि जो जिसके ऊपर फाइनल बर्डन आया हुआ है तो बियर भी वही करता है जो पे कर रहा है। और यहाँ पर person paying the tax to the government collects the same from the ultimate consumer जो पर्सन गवर्नमेंट को टैक्स पे कर रहा है, वो कलेक्ट कर रहा है इस टैक्स को अल्टीमेट कंज्यूमर अल्टीमेट का मतलब है फाइनल कंज्यूमर से right so incidence of tax incidence का मतलब आप फाइनल बर्डन समझना। इंसिडेंस ऑफ़ टैक्स का मतलब होता है final burden of tax is shifted from one person to another person right और ये यहाँ पे प्रोग्रेसिव नेचर के होते हैं ये डायरेक्ट टैक्स जैसे जैसे इनकम या प्रॉपर्टी आपकी बढ़ती है, वैसे वैसे टैक्स के रेट्स बढ़ जाते हैं। यहाँ पर रिग्रेसिव नेचर रहेगा। रिग्रेसिव का मतलब यहाँ पर ये कहेंगे कि अब देखो आप एक फ्रिज खरीद रहे हैं तो दुकानदार आपको बीस हज़ार का रेट बताएगा, लेकिन अगर वहाँ पर कोई बहुत आ, कोई मैं चली जाती हूँ, कोई और चला जाता है तो उसके रेट्स अलग थोड़ी ना हो जाएँगे। रेट्स तो वही रहेंगे ना एमआरपी पे तो वही रहेगा। हाँ कभी कभी थोड़ा सा हो जाता है कि जानकारी के हिसाब से मान लीजिए मैं, मेरे को वो अच्छे से जानता है तो हो सकता है सौ दो सौ कम कर दे, वो एक अलग बात है, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन जब सरकार को टैक्स देने की बात आ रही है ना तो टैक्स तो वही जाएगा जो उस बीस हज़ार के ऊपर बनता है। वो आप ये मत सोचना कि टैक्स कम हो गया, सरकार अपना टैक्स नहीं छोड़ेगी। हाँ वो दुकानदार अपना मार्जिन छोड़ रहा है। अगर वो मुझे दो सौ रुपये कम भी कर रहा है ना तो वो अपने प्रॉफिट का मार्जिन छोड़ रहा है, राइट? वो अपना प्रॉफिट छोड़ रहा है, वो सरकार का टैक्स नहीं छोड़ सकता। सरकार थोड़ी ना उसको छोड़ देगी कि भाई तो तुम्हारी जानकारी थी तो तुमने दो सौ रुपये कम किए, कोई नहीं हम भी छोड़ देते हैं, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। सो ये हमारे indirect टैक्स थे। अब हम इसका एक एक डायग्राम देख लेते हैं। ये देखिए टैक्सेस, इंडियन कंटेक्स्ट की मैं बात कर रही हूँ, indirect taxes हैं, डायरेक्ट टैक्सेस हैं। और गुड्स की बात करें, देखो indirect taxes जो हैं वो दो तरीके, दो चीज़ों पे लगते हैं, गुड्स पे और सर्विसेज पे। और आपका जो डायरेक्ट टैक्स है, जैसे मैंने बोला इनकम टैक्स, तो इनकम पर टैक्स लग गया, वेल्थ टैक्स, वेल्थ का मतलब प्रॉपर्टी पर टैक्स लग गया, और अदर, अदर में बहुत सारे टैक्सेस आते हैं, जैसे इंटरेस्ट टैक्स है, तो आप कोई भी इंटरेस्ट की इनकम है, मान लीजिए मेरे पास बैंक में पैसा जमा है, उस पर मेरा जो इंटरेस्ट आ रहा है उस पर जो टैक्स लगेगा that is interest tax. Expenditure tax, expenditure tax का मतलब जो आप कोई खर्च करते हो, आप होटल्स में जाते हो, रेस्टोरेंट्स में जाते हैं, इंटरटेनमेंट का सीन रहेगा, तो कोई जो भी एक्सपेंडिचर करते हैं वो आपका एक्सपेंडिचर टैक्स कहलाएगा, ठीक है। तो डायरेक्ट टैक्स में आपने देखा income tax, wealth tax, other tax आ गए, और indirect टैक्स हमारा है गुड्स और सर्विसेज पर। और गुड्स के ऊपर ये थोड़ा सा मैं अब आपको लेटेस्ट इसमें अभी आएगा, पहले सिर्फ आपको जैसे ही दे रखा है ना इसको वैसे ही रीड कीजिए, उसके बाद हम जब डिटेल में जाएँगे तब आपको जीएसटी के बारे में भी पता लगेगा और चीज़ों के बारे में भी पता लगेगा। तो गुड्स के ऊपर जो जो टैक्स लग सकते हैं that is excise duty. Excise का मतलब होता है कि जो लोग गुड्स का प्रोड्यूस प्रोडक्शन करते हैं, जो मैन्युफैक्चरर हैं, उनके ऊपर एक टैक्स लगाया जाता है that is excise duty. Custom duty, अगर आप गुड्स को एक देश से दूसरे देश में ले जाकर बेचते करते हो या इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के बिजनेस में हो तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे भी हमें एक टैक्स देना पड़ता है, उसे हम कस्टम ड्यूटी बोलते हैं। यानी कि जब दो देशों के बीच में आदान प्रदान होता है ना, तो उसमें कस्टम ड्यूटी लगाई जाती है। और C S T, C S T है सेंट्रल, एक मिनट, हाँ, इंटर स्टेट सेल। तो ये क्या चीज़ है? इसमें यह है कि एक स्टेट से, अभी यहाँ पे कस्टम ड्यूटी में तो हमने ये देखा ना कि एक देश से दूसरे देश में सामान आया गया तो उस पर टैक्स लगाया गया। यहाँ पर एक स्टेट से, अब राजस्थान से हरियाणा में अगर सामान आकर बिकता है तो इंटर स्टेट सेल हो, हो गई ना वो, तो सी एस टी उस पर होगा। And this next is sales tax और VAT on sales within the state. मतलब अभी यहाँ पर मैंने बोला राजस्थान और हरियाणा के बीच में, लेकिन अगर हरियाणा के अंदर ही जो है सामान बिक रहा है तो उसके ऊपर जो टैक्स लगाया जाएगा that is sale tax या वैट, ठीक है। और अदर्स में आ जाते हैं ऑक्ट्राई या एंट्री टैक्स। तो जब एक स्टेट, स्टेट से, जैसे यहाँ पे आपने देश की सीमाएँ क्रॉस की, कस्टम ड्यूटी तब लग गई, और यहाँ पर आपने एक स्टेट की सीमा क्रॉस करी, जब हरियाणा से आप राजस्थान में एंटर करें तो ऑक्ट्राई या एंट्री टैक्स आपको देना पड़ा। तो अब ये सारे के सारे जो टैक्स हैं वो गुड्स पे लगेंगे, राइट, और सर्विसेज पे। तो सर्विसेज तो जैसे बैंकिंग है, कम्युनिकेशन है, ट्रांसपोर्ट है, that is उस पर उस उन सर्विसेज को जब हम कस्टमर लेता है तो उसके लिए जो टैक्स पे किया जाता है वो सर्विस टैक्स कहलाता है। तो अब आपको थोड़ा सा आइडिया हो, हो गया होगा टैक्सेस का कि indirect taxes और डायरेक्ट टैक्सेस किसे कहेंगे, राइट। अभी हम indirect टैक्स के बारे में थोड़ा सा, जैसे हमने उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस किए, ऐसे इसके ही कर लेते हैं फटाफट। जैसे इसमें क्लियर था, पहले इसके फीचर्स पे जाते हैं कि इसमें टैक्स का बर्डन शिफ्ट किया जा सकता है। दूसरा, indirect टैक्स जो है वो कॉमोडिटी टैक्स है, देखा है ना, कॉमोडिटी भी और सर्विस भी है। यहाँ पे कॉमोडिटीज़ मतलब गुड्स हो गई, सर्विसेज भी आ गई, तो ये एक तरीके से इन दोनों पे लगाया जाता है। फिर उसके अलावा जब डायरेक्ट टैक्स इम्पोज किया जाता है, मतलब लगाया जाता है, तो टैक्स पेयर की ability is directly determine, right. मतलब आप कितना, uh, मान लीजिए आप जितना सामान खरीदेंगे तो डेफिनेटली जो टैक्स पे करेंगे वो उसी के प्रोपोर्शन में ही तो करेंगे ना। जितना ज़्यादा आप, आप मान लीजिए एक महंगा टीवी खरीदते हैं तो उसका टैक्स भी उस हिसाब से होगा, ठीक है। उसके अलावा फिर आता है tax payer does not perceive a direct pinch while paying indirect tax. तो उसको पिंच नहीं होता है। अभी इनकम टैक्स देते हैं ना, हमें बड़ा फील होता है कि ओ my God मैंने इतना कमाया, इतना सरकार ने ले लिया, तो ये चीज़ें मेरे को दिखती हैं, किसी को भी दिखेंगी। लेकिन जब indirect टैक्स टैक्स पे करोगे, हम जैसे बीस हज़ार का टीवी खरीद लिया तो मुझे लगा मेरे घर में जो टीवी आया वो बीस हज़ार का है और मतलब एक मुझे कोई ये फील नहीं होगा कि बीस हज़ार में से सरकार को कितना गया और दुकानदार को कितना गया, वो चीज़ क्योंकि मैं इत, उस उसको इतना ज़्यादा डिटेल में देखूँगी ही नहीं ना, इतना हम उस चीज़ पर ध्यान नहीं देते। हमसे तो दुकानदार ने बीस हज़ार लिए ना, राइट। हालाँकि हमने दुकानदार को भी पैसा दिया और इनडायरेक्टली हमने सरकार को भी दिया है, लेकिन वो चीज़ें हमें फील नहीं होती हैं। उसके अलावा टैक्स Indirect taxes जो हैं ईजियर टू कलेक्ट है। अब देखो डायरेक्ट टैक्स को कलेक्ट करना में थोड़ी फॉर्मेलिटीज़ रहती हैं, Indirect टैक्स इजीली कलेक्ट हो जाते हैं क्योंकि मिडल मैन होता है ना, तो मिडल मैन के थ्रू कलेक्ट करना होता है, तो इसलिए सरकार के ऊपर ज़्यादा बर्डन नहीं आता है। टैक्स इम्पोज्ड और सॉरी एक मिनट पहले इसको पूरा करें। Indirect tax are easier to collect and greater amount of generation of revenue. तो रिवेन्यू आसानी से जनरेट हो जाता है, तो टैक्स इवेजन, टैक्स की चोरी जो है वो ना के बराबर होती है। ज़्यादा जैसे देखो अब कोई भी चीज़ का अगर बिल कटेगा, सर दुकानदार अगर बिल लेगा तो डेफिनेटली उसमें जो टैक्स तो आपको देना ही पड़ेगा और आप जो है एक तरीके से उस उस कर की चोरी नहीं कर पाए। लेकिन जब दुकानदार बिल नहीं काटता या हम लोगों की जानकारी होती है तो हमें हमें लगता है कि बिल क्या करेंगे हम लेकर, वहाँ पर टैक्स जो है बचा लिया जाता है, तो वहाँ उसे कह सकते हैं हम टैक्स की चोरी। अब आप देखा जाए तो दुकानदार ने की है क्योंकि दुकानदार ने बिल नहीं काटा है, तो अगर बिल काटता तो उसमें उसको टैक्स शो करना पड़ता और टैक्स शो करता तो सरकार को पे करना पड़ता, तो इस तरीके से तो टैक्स इवेजन हो जाता है, वैसे नहीं हो पाता। फिर उसके बाद सिक्स पॉइंट पे कह रहा है tax imposed on commodities directly affect the prices of commodity. Definitely अगर बीस हज़ार का टीवी है तो उसमें अगर दो हज़ार रुपये का टैक्स है तो एक्चुअल टीवी अठारह हज़ार का है, मान लीजिए टैक्स के रेट्स बढ़ जाते हैं और वो तीन हज़ार का हो जाता है तो आपको तेईस हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। मतलब अगर बीस हज़ार में तीन हज़ार टैक्स है तो वो तो डेफिनेटली था तो बीस हज़ार का ही, तीन हज़ार सरकार ने ले लिया, अब दुकानदार का प्रॉफिट का जो जो मार्जिन था वो कम हो गया। लेकिन जैसे जैसे पीछे से सरकार Indirect टैक्स के रेट्स बढ़ाती है वैसे वैसे दुकानदार भी चीज़ों के रेट बढ़ा देते हैं। ऑब्वियसली उनको भी तो अपना पैसा कमाना है ना, तो इससे क्या होता है कि इन्फ्लेशन की स्थिति आ जाती है, वस्तुओं के रेट बढ़ जाते हैं। ओके जी, तो ये मैंने एग्जांपल आपको बता दिए थे। नेक्स्ट आ रहा है मेरिट्स कि Indirect taxes के क्या फ़ायदे हैं। एक तो कन्वीनियंट है, इजीली कलेक्ट हो जाता है और इसमें कोई भी पब्लिक को पिंच नहीं होता, परेशानी नहीं होती, इनकन्वीनियंस नहीं होती और उनका माइंडसेट वैसा नहीं होता जैसे डायरेक्ट टैक्सेस को पे करते समय होता है। और इतनी आसानी से not easily इवेडेबल, इतनी आसानी से टैक्स की चोरी पॉसिबल नहीं हो पाती। ब्रॉड बेस्ड है, मतलब ये नहीं है कि अगर अमीर और गरीब का सीन यहाँ नहीं रहेगा कि सबको बराबर टैक्स देना है भाई। आ, हाँ, वो तो कमोडिटीज़ के वॉल्यूम पर तो रहेगा कि अगर आप महँगा टीवी खरीदोगे तो ज़्यादा टैक्स दोगे, अगर सस्ता खरीदोगे तो कम दोगे। वहाँ तो प्रोडक्ट की क्वालिटी पर तो आप हम जा रहे हैं, लेकिन ये नहीं है कि आ, एक गरीब आदमी को टैक्स ज़्यादा पे करना पड़ा है, अमीर आदमी को कम करना, ऐसा नहीं है। यहाँ पर जो है जस्टिफिएबल है।
सोशल वैल्यू की हम बात करेंगे तो ऑब्वियसली यहाँ पर ये नहीं लगता है कि भाई हाँ रिच और पुअर का जो गैप है वो डायरेक्ट टैक्सेस के थ्रू तो थोड़ा सा जस्टिफाई कर किया जा सकता है, कम किया जा सकता है, बट यहाँ पर हम इसका डिसएडवांटेज में ये पॉइंट डाल सकते हैं कि हाँ हालाँकि हम डिसएडवांटेज अभी हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं, हमारा जो पॉइंट है वो है सोशल वैल्यू। तो यहाँ हम हर आदमी एक तरीके से, क्योंकि every one each and every person is consumer कहीं ना कहीं हम लाइफ में पर पर डे पता नहीं कितनी चीज़ें कंज्यूम करते हैं तो और कहीं ना कहीं कंजम्पशन में हम टैक्स तो दे ही रहे हैं तो हर आदमी कंट्रीब्यूट कर रहा है देश की डेवलपमेंट के लिए राइट नेक्स्ट आ रहा है फोर्स्ड सेविंग तो एक तरीके से आ, सरकार को आ, हम इनडायरेक्टली हेल्प कर रहे हैं तो हमारी सेविंग्स का कुछ पोर्शन अब हम जब हम सेविंग्स में से कुछ खर्च करते हैं अपनी इनकम को कुछ खर्च करते हैं एक तरीके से मान लीजिए हम आ, आ, कोई भी अमाउंट जो है indirect taxes के रूप में जब हम एक मेरे कहने का मतलब जो दे रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं सरकार के हाथों में जा रहा है ना। तो एक तरीके से सरकार ऑब्वियसली उसका इस्तेमाल पब्लिक फैसिलिटीज़ के लिए करेगी राइट कॉम्प्लीमेंट्री कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब ये है एडिशनल रिवेन्यू जो है जनरेट हो सकता है। अगर सरकार को लगता है कि हाँ अब मान लीजिए कोई ऐसा प्रोजेक्ट है जो सरकार को इस साल पूरा करना है और उसके लिए उसको एडिशनल पैसों की ज़रूरत है तो वो कैसे मैनेज करेगी Indirect taxes के रेट्स कहीं ना कहीं बढ़ाकर या किसी नई चीज़ पर टैक्स लगाकर। प्रोग्रेसिव वैसे तो देखो indirect taxes जो हैं लग्जरीज पे प्रोग्रेसिव हो सकते हैं। जैसे महँगा है टीवी है तो इस, महँगा क्यों है? क्योंकि टैक्स उसके ऊपर रेट महँगा है, उसके ऊपर indirect टैक्स का रेट ज़्यादा है। तो प्रोग्रेसिव वहाँ तो हैं जहाँ पर लग्जरियस आइटम है और जहाँ पर डेली रूटीन की आइटम है या या जो एक कंज्यूमेबल ड्यूरेबल्स हैं, वहाँ पर जो है रेट्स जो हैं वो नहीं मतलब बहुत कम होते हैं। तो ये एक अच्छी बात है। डीमेरिट्स क्या है? डीमेरिट्स में इनइक्वालिटेबिल इनइक्विटेबिलिटी मतलब ये है कि यहाँ पर थोड़ा सा इस बात का ध्यान देना चाहिए कि अगर एक ही प्रोडक्ट है, एक अमीर आदमी ले रहा है और एक गरीब आदमी ले रहा है, टैक्स तो दोनों से आप बराबर ले रहे हो ना, जबकि वो दोनों बराबर नहीं दे पाते। एक तो रिच आदमी तो दे सकता है ना, पर पुअर नहीं दे सकता। तो यहाँ पर थोड़ा सा एक उनमें गैप तो आपने बढ़ा ही दिया, कम कहाँ किया। लेस प्रोडक्टिव लेस प्रोडक्टिव का सीन ये रहेगा कि जो ये टैक्स लगाना और टैक्स को कलेक्ट करना, ये कई हाथों से होकर गुजरता है। तो बड़ी फॉर्मेलिटीज़ हालाँकि कलेक्ट करना आसान है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन it involves many stages. तो कॉस्ट जो बढ़े है ना सरकार की, वो बढ़ जाती है। Indirect टैक्स को कलेक्ट करने की जो कॉस्ट है वो बढ़ जाती है, जो डायरेक्ट टैक्सेस के टाइम पे नहीं बढ़ती। इन्फ्लेमेशरी इन्फ्लेशनरी पोटेंशियलिटी, राइट। वस्तुओं के रेट्स यानी वस्तुओं के जो कीमतें हैं उनमें बढ़ने की एक टेंडेंसी पाई जाती है। कैसे? ऑब्वियसली सरकार ने indirect tax के रेट्स बढ़ा दिए तो जो प्रोडक्ट का कॉस्ट बढ़ जाएगी। अब प्रोडक्ट की कॉस्ट बढ़ जाएगी तो फिर पता ही है क्या होगा, वस्तुओं की कीमतें बढ़ रही हैं तो that is inflation का सिचुएशन आ जाएगा। डिसइंसेंटिव इफेक्ट ऑन सेविंग्स, जब चीज़ों के रेट बढ़ते हैं तो आपको अपनी इनकम का एक बड़ा हिस्सा अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए खर्च करना पड़ता है। तो इसका मतलब सेविंग्स पर तो डेफिनेटली जो है एडवर्स इफेक्ट आएगा ना। नो एजुकेटिव वैल्यू, आम आदमी को पता नहीं होता कि हम indirect tax पे कर रहे हैं। हालांकि ऐसा कोई अभी इतना तो अवेयर है कंज्यूमर, बट कहीं उसके अंदर एक वो सेंस नहीं होती है। अब बहुत सारे टाइम पे हम देखते हैं कि हम लोग दुकानदार से बिल नहीं लेते, जैसे मैंने अभी डिस्कस किया वो, तो इनडायरेक्टली हम क्या कर रहे हैं, हम सरकार की आय का नुकसान कर रहे हैं। दुकानदार हमसे पूरा रेट ले रहा है, वो कोई कम नहीं कर रहा है आपको, लेकिन वो टैक्स का पैसा अपनी जेब में डाल रहा है, जो कि आपकी गलती है। अगर आप उसको ये बोले कि आप उसको वो आपको बिल दे, तो उससे क्या होगा कि सरकार का जो टैक्स है वो सरकार की जेब में जाएगा। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, आपने बिल नहीं मांगा, उसने नहीं काटा, तो टैक्स बचा लिया उसने और वो अपनी जेब में डाल गया। तो किसका नुकसान हुआ? सरकार का नुकसान हुआ। तो ये एक चीज़ जो है वो अवेयरनेस लोगों में नहीं है। Now we come to the next point, that is difference between direct taxes and indirect taxes. The last topic of this chapter is इन दोनों में difference क्या है। इतनी सारी बातें हमने डिस्कस करी, तो I hope कि आपको ऑटोमेटिकली बहुत सारे पॉइंट्स दिमाग में आने स्टार्ट हो गए होंगे। Direct taxes वो होता है जिसमें इनिशियल बर्डन और फाइनल बर्डन सेम पर्सन पे होता है, बट इनडायरेक्ट में ऐसा नहीं होता है। Indirect टैक्स में बर्डन शिफ्ट किया जा सकता है और किया जाता है। डायरेक्ट टैक्सेस के फिर एग्जाम्पल आपने देने हैं, जैसे इनकम टैक्स है, वेल्थ टैक्स है, उसमें आप indirect टैक्स में एग्जाम्पल दे सकते हो, ऑक्ट्राई है, कस्टम ड्यूटी है, सर्विस टैक्स है। नेक्स्ट है ये जो टैक्सेस हैं वो इक्वलिटी इक्वालिटी पे आधारित होते हैं, रिच और पुअर के बीच में गैप क्रिएट नहीं करते, बल्कि उनका गैप कम करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि वो प्रोग्रेसिव नेचर के होते हैं। लेकिन आपका indirect टैक्स है जो, उसमें ऐसा फंडा इस्तेमाल नहीं होता। नेक्स्ट is ये they don't affect those with low income wealth from that level. तो ऑब्वियसली इनकम टैक्स या वेल्थ टैक्स हैं वो आपके इनकम और वेल्थ की अमाउंट के आधार पर होते हैं। अगर आपके पास इनकम है ही नहीं या वेल्थ नहीं है तो आप पर कोई टैक्स नहीं लगाया जाएगा। बट इसके indirect टैक्स में ऐसा नहीं होगा। अगर आपने चीज़ खरीदी है तो टैक्स तो देना ही पड़ेगा, चाहे आपकी कैपेसिटी है चाहे नहीं है।
नो शिफ्टिंग ऑफ बर्डन, ये मैंने बता दिया कि इसमें बर्डन का शिफ्ट नहीं होता है। और इसके अलावा सर्टेनिटी है, मोस्ट प्रोबेबली इसमें मतलब सरकार को आय का ऑलमोस्ट अनुमान लग जाता है। indirect tax में ऐसा नहीं होता, वो डिमांड और सप्लाई के ऊपर आधारित होता है। एंड लास्ट वन is के डायरेक्ट टैक्सेस को जो लगाया जाता है वो एक इम्बैलेंस क्रिएट नहीं करता प्रोडक्शन रिसोर्सेज में। यहाँ पर थोड़ा सा सीन ऐसा ही रहता है क्योंकि जैसे इन्फ्लेशन का सिचुएशन आ जाता है, अब जैसे indirect tax आप लगाओगे या ज़्यादा रेट करोगे तो रेट्स बढ़ जाएँगे, तो लोगों की सेविंग्स कम हो जाएँगी या लोग फिर ख़रीदना कम कर देंगे, तो फिर प्रोडक्शन, फिर वो डिमांड कम हो जाएगी, डिमांड कम हो जाएगी तो धीरे धीरे इकोनॉमिक पे असर पड़ेगा। So these are the main points of differences between direct taxes and indirect taxes. I hope you have, uh, uh, you got my points and uh, uh, कोई भी ऐसी uh, जो भी परेशानी हो तो वो आप डिस्कस कर सकते हैं। So that's all for this video. Thank you so much. Bye bye and take care.